इस वीडियो में बात कर लेते हैं कैमलिन फाइन साइंस की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो कैमलिन फाइन में आप देख रहे होगे स्टॉक में यहाँ पे वीकली टीएफ पे हुआ है अपना breakout. ये कुछ जो breakout लेवल रहे, यहाँ से एक ट्रेंड लाइन बनती है जो कि कंसिस्टेंटली स्टॉक को फॉलो करा रही थी, और जब भी इस ट्रेंड लाइन के करीब आता था स्टॉक में वीकनेस के बाद एक और सेलिंग शुरू हो जाती थी। तो यहाँ पे भी सेम सिनेरियो रहा है कुछ समय पहले अप्रैल में भी। फाइनली यहाँ पे स्टॉक में फिर ये breakout हुआ, ये रीटेस्टिंग भी हुई और रीटेस्टिंग 100 के साइकोलॉजिकल लेवल के बाद स्टॉक में फिर तेजी आई है। फिलहाल स्टॉक 124 के साइकोलॉजिकल लेवल पे कुछ अपन को सेलिंग दिखा रहा है। ये कुछ अपनी फॉर्मेशन बनती है। यहाँ पे वीकली टीएफ के अकॉर्डिंग देखें तो ऑलरेडी स्टॉक अभी बुलिश है आरएसआई के साथ और यहाँ पे डेफिनेटली अप मूव चलते हुए नजर आ रहा है और काफी गैप है ऊपर के लिए। वहीं ईएमएस की अगर बात करें तो ईएमएस के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पे फिलहाल 20 डे ईएमए तो सस्टेन कर गया और ऊपर के लेवल पे यहाँ पे जो नेक्स्ट है वो 50 डे ईएमए पे भी एक सपोर्ट बन रहा है। स्टॉक में ये दो सपोर्ट और अगर क्रिएट होते हैं यहाँ 100 और 200 डे ईएमए ये वाला लेवल, तो 130 के बाद स्टॉक में एक अच्छी तेजी आएगी बिकॉज यहाँ पे ईएमएस के सपोर्ट हो जाएंगे वीकली टीएफ पे, फिर ये चलते हुए नजर आएगा। फिलहाल इसको डेली टीएफ पे भी अगर अपन एनालिसिस करते हैं तो डेली टीएफ के अकॉर्डिंग 130 का यहाँ कहीं कुछ अपना लेवल आता है और डेली टीएफ के अकॉर्डिंग सारे ईएमए ऑलरेडी सस्टेन्ड हो चुके हैं। तो ओवरऑल यहाँ पे जो अप ट्रेंड मूव रहेगा अपना, फिलहाल कुछ प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है बिकॉज साइकोलॉजिकल लेवल के करीब में ही है। तो अगर ये तेजी के साथ ऊपर नहीं जा रहा है तो इसमें जो फॉर्मेशन रहेगी यहाँ से ये फिर से वीक होके आएगा और यहाँ कहीं सपोर्ट लेके फिर बाउंस करेगा। तो इसका अगर यही पैटर्न है तो ऐसे ही चलने वाला है बिकॉज ओवरऑल आप देखो यहाँ से अभी रिसेंटली अप मूव आया, फिर ये पुल बैक था इतना और फिर एक सडन तेजी आई। तो सेम सिनेरियो अगर ऐसे ही बनता है, अगर ये फिर से कंफर्म होता है कि ऐसे ही कुछ मूव बन रहे हैं स्टॉक में, तो इसी पैटर्न के साथ ये आने वाले समय में ऊपर जाके फिर इसी ट्रेंड लाइन की स्ट्राइक देके फिर बाउंस करता नजर आने वाला है। तो कुछ ऐसे चलेगा आपका कैमलिन फाइन साइंस। आरएसआई के अकॉर्डिंग डेली टीएफ पे देखें तो ये ओवरबॉट टेरिटरी में एंट्री तो ले चुका है, बट डेफिनेटली अभी कुछ और भी चल सकता है बिकॉज ओवरऑल यहाँ पे जो बड़ी रेजिस्टेंस रहती है इसको एटीज़ की लाइन पर देखने को मिलेगी आरएसआई के अकॉर्डिंग। तो डेफिनेटली कैमलिन लाइफ साइंस अपना 130 के बाद अभी अगर ऊपर की दिशा पकड़ेगा तो इसमें जो टारगेट आएंगे वो 145 के आसपास यहाँ कहीं कुछ अपन को रेजिस्टेंस देखने को मिलेगी। फिर अब बात आती है कि यहाँ तक चलेगा वो अपनी जगह, स्टॉक गिर क्यों रहा था इतने समय से? गिर इसलिए रहा था क्योंकि आप देखें कुछ समय से इसके जो नतीजे थे वो कंसिस्टेंटली अच्छे नहीं आ रहे थे। दिस इज द रीजन कि हमेशा नतीजों के आसपास यहाँ पे नतीजे बिगड़े तो और नीचे आ गया, यहाँ बिगड़े तो फिर और नीचे आ गया। तो जब भी नतीजे बिगड़े इसकी वजह से फॉल था। यहाँ पे आप देखें ये मार्च के यहाँ नेगेटिव प्रॉफिट था अपना, नेट प्रॉफिट माइनस एटी टू, उसके पहले माइनस फोर्टीन, माइनस ट्वेंटी वन, तो कंसिस्टेंटली लॉस मेकिंग हो रही थी यहाँ पे। और इसी के साथ यहाँ पे जो सेल्स थी उनमें भी कोई बड़े इजाफे तो देखने को नहीं मिल रहे थे। मार्च 24 की जो सेल्स थी वो मार्च 23 से कम थी।
उसके पहले यहाँ पे दिसंबर की जो सेल्स थी वो 386 सीआर की थी और यही आप देखें लास्ट ईयर के दिसंबर से तो यहाँ पे 388 थी। तो यहाँ पे थोड़े सेल्स और नेट प्रॉफिट में अपन को इसीलिए कमियाँ देखने को मिल रही हैं। दिस इज़ द रीज़न के ओवरऑल स्टॉक अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर नहीं आ रहा था और इन्वेस्टर्स कहीं ना कहीं पीछे हाथ खींच रहे थे। साथ ही साथ इन्वेस्टर्स में आप देखें कि स्टॉक में यहाँ पे कंसिस्टेंटली जो रहे थे स्टेक भी कम करे गए। फिर फाइनली जून में कुछ स्टेक यहाँ पे इंक्रीज करते हुए नजर आए F I I D I I और डी I I के स्टेक में यहाँ पे आई सी आई सी आई और एस बी आई के ज़्यादातर स्टेक हैंगे, S B I flexi cap और आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल। वहीं एफ I I में इन्फिनिटी होल्डिंग और कुवैत इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी है। तो एज ऑफ होल्डिंग काफ़ी ठीक है इसमें। फिलहाल स्टॉक में जो भी मूव रहेगा 130 के बाद अच्छा चलते हुए नजर आने वाला है। तो यहाँ पे breakout हुआ, रिटेस्टिंग हुई और चल सकता है। अभी 145 के ही टारगेट लेंगे, फिर 155 जब सस्टेन कर जाएगा इस लेवल के आसपास अगर सस्टेन करता है तो फिर नेक्स्ट टारगेट अपना यहाँ कहीं पे 155 के बाद 175 होगा। बट इसका मतलब ये नहीं कि आप यहाँ से सीधा 175 सोच के बैठे, ये स्टॉक धीरे धीरे ही चलेगा और धीरे धीरे टारगेट मिलेंगे, तेज़ी नहीं दिखाने वाला है। ओके, तो जो भी मूव रहेंगे यहाँ पे 145 तक ही फिलहाल टारगेट आ रहे हैं। तो आई होप यहाँ पे मैंने कैमलिन लाइफ साइंस अच्छे से क्लियर कर दिया। एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव मार्केट के टाइम पे लाइव रहता हूँ और सुबह 10 बजे से 1 बजे तक लाइव आता हूँ, ट्रेड सेशंस भी लेता हूँ। तो प्लीज़ अपनी QUERIES लाइव मार्केट में क्लियर किया करिए, बिकॉज लाइव मार्केट में इंटरेक्शन अच्छा होता है और काफ़ी कुछ नॉलेज आपको देखने को मिलेगी, वहाँ पे गेन करोगे। साथ ही साथ शाम को 9 बजे भी मैं लाइव आता हूँ और ये सिनेरियो रहता है मंडे टू फ्राइडे, ये शेड्यूल मंडे टू फ्राइडे चलता है, सुबह 10 बजे से 1 बजे तक और शाम 9 बजे। वेल, स्टॉक में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा फिलहाल बाय एनी मीन्स अगर कोई पुल बैक बनता है नेक्स्ट सेशन में तो ये अपना 118 पे यहाँ पे अपना जो सपोर्ट है 200 डे ईएमए का ये रहेगा। और फिर अगर इसके बाद कोई वीकनेस दिखाती है तो फर्दर सपोर्ट पे अपना आएगा यहाँ कहीं पे 115 114 के आसपास। तो ये दो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेके चलेंगे और ये सारी एज ऑफ रेजिस्टेंस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.